जमूरे तेरी बुद्धी कैसे हो गई मंद क्योंकि अकल की सारी बाते इस बोरे में बंद तो चल मेरे छोड़ा खौल दे ग्यान का बोरा लेकिन हजूरे आला किस पर तो लगा है ताला अरे क्या चीज है तेरे लिए छोटा सा ये ताला जोर लगा के तोड़ दे मेरे लाला इसे मैं खोलता हूं काखागा की चावी से खुल जाए ग्यान का ताला शिक्षा सबको मिले छटे अग्यान का बादल काला बच्चे बूढ़े पढ़े पढ़े बालक और बाला शिक्षा बन जाए जनता का बर्ची भाला नहीं बपोती नहीं विरासत शिक्षा पैसे वालों की सबको शिक्षा मिले हटे जहालत सदियों सालों की गिली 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 फूँ बच्ची है क्या नहीं लड़का है लड़का है कितना बड़ा हो गया है अब की पूरन मासी पर साथ महिने को हो जाएगा साथ महिने का को बीमार वात है क्या हाँ जी बस कमजोर होता जा रहा है डॉक्टर को नहीं दिखाया हमारे पिता जी ने देशी दवाई पिलाई थी इसको क्यों? तुमारे माईके में डॉक्टर नहीं है है तो एक सरकारी दाई तो उसे क्यों ने दिखाया? ये सेरी दवाई गाम में असार ना करें किसने बताया? हमारे पिता जी कह वे इसे खिलाती क्या हो? मैंने कही ना, छे साथ महीने का है, अभी तो बस दूदी पी वे सरकारी डाई के पाथ जाती तो बो बताती, कि बालक जब चार छे महीने का हो जाए, तो उसे मा का दूद पुरा नहीं होता गाउम में तो बालक डेड़ डेश साल के हो जावे हैं, सिरफ मा के दूद पे किस्ची ले तो कमजूर होता है अरे इतने बड़े बालक को दूद के उपर भी कुछ खिलाना चाहिए किहूं का दलिया, साख सबजी, यह सब खाये बगर इसके खुराख पुरी नहीं होती तुम्हारे क्या बच्चे हैं? शादी नहीं होई तो फेर? लेकिन मुझे मालूम है अच्छा तुम्हारे ससुराल में सरकारी डाई है? हाँ जी उसके पाद जाना यह जो सरकारी डाईया होती है न, इन्हें खास तौर पर बालकों और और औरतों की देख़ाल के लिए ट्रिन किया जाता है उसके पाद जाओगी, जैसी वो बताए वैसी खुराख इसे दोगी तो फिर देखना, कितना मोटा तगडा सा हो जाएगा नाम क्या रखा है? अभी तो सब लाला कहवे हैं वैसे इसके दादा जी ने इसका नाम भुवनेश्वर परसाद रखा है क्या? भुवनेश्वर परसाद? आरे बाप रे, इतने से बालक का इतना बड़ा नाम हम तो इसे लाला ही कहेंगे, है ना लाला जी? लाईए हम आपका नाम लिखते ला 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 लीजिये आपका नाम पक्का हो गया लाला ज Edis का नाम लिखते हैं ला लाला हुई हुई डाइवर साब फाटा खुल गया चलाओ गारी वैसे ही गणी देर करा दी और क्या कर दो कलाओ कर दो कर दोटे दोटे प्रहों कर दो म करा दो दोटेंगी खुल है कर दो प्रहों की दोटा आगारी उप्रा रहारी नहीं है क्या प्कार्ण अबनाउन का उता है कर दो कर दो कर दो कर दो कि राम राम बहन जी राम राव कहां जा रही हो जी गंगरा ले चलो मैं भी भही जा रहो हो जी काओ तो आपका सामान वातक छोड़ दूँ अच्छा तुनू काओ क्या आप ड़क्तरानी हो ड़क्तरानी तो नहीं हो तुझी लेडी हेल विजिटर के कहते हैं सुना है स्वास्त के इंदर तंग्रोले पंचार ने बन जावा के दिया है कि लिए थे वर्ण मंवाया है एक घुराने मोर्मत करवाई है सोभी सरकारी पैसे से गावलों एक तीक अरे थो ? तो ठीक है यही मैं कीम्हेर तो कंबम बंक अन्य था किसी को भी नहीं जानती है उसका घरवाला किसान सबाचलात वह हैं उसी ने कह कह के कमला को पढाई करी गाजी किया अब तो कमला उससे दो कड़ आ गए है अच्छा हाँ जी आभ कोई उसर मैस की घरवली ना कें वै अब तो सब नू कहें वो रमेज हैं न कमला का गर्वाना हर खासों अमगर से सुनाए कहानी औरत की कहानी है ये औरत की जुबानी ये कौन का रही है आप सुनिए जरा औरत नहों तो कौन नलाई करे भला खुर्पी लगाए कौन गुडाई करे भला फिर धान रोपने का नहीं आदमी में दम औरत नहों तो उसके निकल जाएं सार खम औरत बगेर फसल है दुश्वार उगानी औरत की कहानी है ये औरत की जुबानी हर खास और मघर से सुनना ये कहानी औरत की कहानी है ये औरत की जुबानी औरत की कहानी है ये औरत की जुबानी औरत की कहानी है ये औरत की जुबानी कितना चगाती है ये खिलोने बेचनी वाली है ना सरफी अनात है बेचारी पहले मज्जित से जो कुछ मिल जावे है सोई खा पहन लेवे थी फेर कमला ने इसे खिलोने बेचनी पे लगा दिया बेचारी अपना पेट पाल लेवे है जी और कमला के सिखाये गाने गाम गाम में गावे है थाकुर भावानी परसाद का टैक्टर खड़ाए गंगरोली के परधान है साथ में कामता परसाद भी है आगे आप इनके साथ चली जाओ इतनी दुर लाए हो वहां तक नहीं चोड़ागे थाकुर ने अगर आपको हमारे साथ देख लिया तो बेकार आप पे भी सक करेगा शक कैसा शक किसान सबावालों से खास चिड़ है उन्हें और वैसे भी हम का कर दोनों हमें जानते हैं हमारे नाम बोलू राम है यह कौन है लगता है नहीं हेल्थ विस्टर है अरे हाँ इसे आज ही तो आना था कर शाम ही तो मीरा देवी को सारी हिदायत देके आया हूं चलो यह भी अच्छा हुआ कि पहले हमसे मुलाकात हो गई हाँ वो रमेश की घरवाली घात लगाए बैठी होगी सुस्री का है कब डाक्टर ने आये और उसके कान भरे अरे पंडिजी घवराये मत ट्रेक्टर में बिठाल के सब सेंटर तक छोड़ाते हैं और रास्ते में अच्छा पिट कर दूंगा कि बस ठाकुर साब के पे चला करेगी घवराये अच्छा बोलो ना आये आये डॉक्टर सावाइए आये और शाजी आये नमस्ते ठाकुर साब तो कब से आपकी राह देख रहे हैं यह है ठाकुर भवानी परसाथ गंगरोली के पर्धान और यह ह पंडित लच्वी नारायन नमस्कार और में कामता परसाथ हूँ पंडित कामता परसाथ है अच्छा आये बैठेए आये पंडित जी नहीं आई है अजी पंडित जी ब्रहमचारी अथमि हैं और तुमके साथ पूर नहीं बैठते हैं इदर आजाओ कर दो कर दो कि कोई कंबला है जो गाव में बहुत मानी जाती है जी डाक्टर साहब आपने भी किसकी बाते कान दिया रोको मिजर रोको अब यहां से आगे पैदेल जाना पड़ेगा तो आये इदर से आये पुराना गाव है ठाकुर साहब और हम लोग मिलकर कोशिश करते हैं कि गाव की तरक्की हो अब आप आ गई हैं तो आपके सायोग से और भी तरक्की होगी ऐसे लोग अनपड़ हैं और कई बार समझते भी नहीं है ठाकुर साहब बहुत कोशिश करते रहते हैं कि लोग समझें ये सब देख रही हैं आप ये ये सब कमला के आदमी की कारस्तानी है ये किसान सभाज दिन्दाबाद और ये खेत मजदूर यूनियन दिन्दाबाद आए दिन कोई न कोई बखेडा करता ही रहता है अपनी लुगाई को उसने दो चार अक्सर क्या पढ़ा दिये हैं अब वो जाने अपने अपको क्या समझने लगी है देखे डक्टर साब आपको इन जगड़ों में पढ़ने की कोई जरूरत नहीं आप तो बस अपना सबसंटर चलाईए और जैसा ठाकुर साब कहें वैसा करती रही है तो कोई समस्चा नहीं होगी और कहीं आपको कोई तंगी हो, कोई परिशानी हो तो आप सीथे ठाकुर साब के पास आए और कहीं जाने वाने की कोई जरूरत नहीं है चलिए, आए, आए तो इस तरह के लोग तरह तरह से आप पर दबाव डालने की कोशिश करेंगे लेकिन घबराने की ज़रूरत नहीं है हम है आपके साथ ठाकुर साथ है अप चली आ रही है महरानी मीरा देव नहीं नहीं ठाकुर साब नमस्ति रहन जी है तो आप लेए ने ठागु साब अरे तुझे तो फिकर है ना अपने अफसत तो हमने का हम ही लिवा ला है आए डाक्टर साब मेरा देगे तेरी छोडी नजर नहीं आ रहे तो पढ़ने गई है ठागु साब अच्छो तो यू करवाएगी तू डाक साब किसे अरे तुझे तो था कि डाक साब आगी है आ रही है तो फिर उसे रोक नहीं सकते थे क्या इस समय कहा पढ़ने गई है अजी वो प्राओर शिक्षा के इंदर खुलवाय था गाम में अब सलाजी का बवाल बन गया है अब देखे ना उस छोरी से हिडायत करी थी कि यही रही हो आपके पर नहीं तो गई है अच्छी बात है पर वैसे भी मुझे किसी खास मदद की ज़रत नहीं है तो ठीक है पर आये चलिया आये अरे में दीजे प्रादान जी मैं आप इनके साथ चले जाओंगी लागा समान चाय बनाओ भेंजी नहीं बस पाने बिला दो हाँ भी लाई लीजे पाने कौसल्या अभी आती होगी आज इसकों में कितावे बटनी थी फिर सुसीला ने कहीं किया आज जरू बेह दी जो सो मैंने बिना रोका हारे तो क्या हुआ लेकिन तुम्हारे बेटी प्राद सिक्षा केंद्र क्यों जाती है स्कूल नहीं आस पास स्कूल जाने के उमन ना है उसकी सोले में में लगी है तो बच्पन में स्कूल क्यों नहीं भीजा बस अब कह बताएं अम्मा देख अम्मा, दो के लिए आँ दो कीटाबे मिनी तरी यही है कोशन लिया राम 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 अले तुझसे कहए जल्दी अलावई पे भैण जी नास्ते यह सुसीला देनी है अच्छा अले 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 तुझसे कहए जल्दी अई यो रागुर साब किक्ते नाराज है के दहीं, चला प्रोटी बना जर्मी भेंजी के लिए, ठकी रही है खाना तो बहुत अच्छा बनाती है तुम्हारी बिटी है अब बिटी तादिप मत करो भेंजी, बैसे ही बस सिर चड़ी भईए किताबे लाकर दिखाओ, हाँ, दिखाओ मैं तो बस जिय सोचातूं के थोड़ी बहुत पढ़ लिख ले और आपकी संग्र है के कुछ सीख जाए तो आप इसे कही मेरी तरह हेल्थ परकर लगवा दो तो पैसे कमानी लाइक हो जाए, तब सुस्राल में दबके तो ना रहना पड़ेगा आप सो तो है इरही किताब खिलती कलिया, कहा तक पढ़ ले तुने? आज ही शुरू करवाईए अच्छा, ये बढ़ ब आकादंदा बा, ल, बाल, क, बाल, क ब आकादंदा बा, ब आकादंदा बा, बाबा ल आकादंदा ल, ल, लाल ल, आका डंडा, ल, आका डंडा, ल, ल, आका डंडा, ला, ला, ला अरे बाद, तुने तु सब पढ़ लिया, अब लिख के दिखा पस, लिखा है ना जाता मूपे क्यों? बेहन जी ने सिखाए नहीं क्या? सिखाए चुना होगा, जै की बुद्धी मूटी है कैसी बाते करती हो मीरा रेवी, जितना इनने एक दिन में पढ़ लिया, कोई ना पढ़ पाता है अपे शुरू शुरू में लिखने में दिक्कत तो आती है बिल्कुल ठी, शेहर में मैं जीजबस्ती में रहती थी, वहां महिला समिती वालोंने सेंटर खुला था महां भी मैं देखती थी, लिकना सीखने में वाके देर लगती है और वहां जो लड़की पढ़ाने आती थी, वो क्या करती थी कि काशल्या, मेरा वो गुलाबी डिबा लेके आना जरा कलम से लिख के सिखा जाए, ये कोई जरूरी नहीं जयो प्रूरी एका ज्लाब कि एका ए्छ सेंगे ऑलाई ये जो हुआ एजा है ये इंगे बाती एए है नासान ऐसे बना लोगी रोग इसमेसे देखके तो दूसरा सबली कर दो कर दो कर दो दो वाहा है अच्छा बनाया ना एक बार में सीख गई पहले इस तरह डोरी से बना हां फिर बार में पैंसिल से लिखने में कुल परिशे नहीं है करवा बाहर निखल करवा ये तु कांदा परसाथ क्या वाज है पाई लागों फाको साथ क्यों बहुत कर लुए चरागा तेरे बाप की एक है कांद खोल के सुनले अगर कल से तेरी गाएं यहां दिखाई दी तो तामें तो के रखतूंगा लेकिन यह तो परे कांद की है चरागा जाओ के बच्चें सुरे बाप ने बरवाई ही तरहागा हराम खोलो मारे कले आको एक कशलिया जा बेती रमेश्र कमला को बलाके किला दे अज़ाद आप आपके बाहर को कर दो अज़े रहोगे पड़ने के ही किसमत को बदल पाएगी और पड़ने के साथ मर्ग के चल पाएगी और आप जो पड़ गई तो वो दब करने रहेगी हर गिस नए समाज के जुल्मों को सहेगी पड़ने के हक को पाने की औरत में है ठानी औरत की कहानी है ये औरत की जुबानी औरत की कहानी है ये औरत की जुबानी